चाहते हो, या फिर आप Dream11 के मोनेटाइजेशन मॉडल को समझना चाहते हो, या फिर अगर आप नहीं भी बनवाना चाहते हो तो Dream11 कितने तरीकों से अर्न करता है, या फिर ऐसा application बनवा के आप कैसे अर्न कर सकते हो, कंप्लीट इस वीडियो में मैं आपको गाइड करूंगा। और कौन-कौन से Dream11 जैसे application वर्ल्ड वाइड चलते हैं, या फिर ये लीगल है या नहीं है, इसको बनवाने में खर्चा कितना आता है, इसका मोनेटाइजेशन मॉडल क्या है, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपके मन में हैं, ये सारे क्वेश्चंस एक्चुअली मुझसे पूछे जाते हैं, उसका कंप्लीट आंसर इस वीडियो में। और ये कंप्लीट गाइड है, अगर आप एक Dream11 जैसा application बनाना चाहते हो तो उसके उस पर्पज़ के लिए ये वीडियो कंप्लीट गाइड है। आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, प्लीज़ इस वीडियो में कोई भी पॉइंट को मिस मत कीजिएगा, वरना हाफ नॉलेज आपको मिलेगा और आपको पता है हाफ नॉलेज इज डेंजर, आपको मैंने इसके पहले भी वीडियोस में बताया। तो चलिए दोस्तों, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं सीधा स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों what are fantasy sports apps, मतलब जो ग्लोबली ज्यादा application रन कर रहे हैं, ग्लोबली वर्ल्ड वाइड बात कर रहा हूं मैं। India में ज्यादा आप लोगों को पता होगा Dream11 या एमपीएल, ये आपको पता होगा, लेकिन ग्लोबली कौन कौन से application ज्यादा रन करते हैं ये मैं आपको बताता हूं। Draft King, Real Fever, Yahoo fantasy sports, CBS fantasy sport, fantasy sports app in India, ये जो है ये ग्लोबली रन करते हैं, ठीक है। और India में सबसे ज़्यादा जो रन होता है applications, जिसे हम भी यूज़ करते हैं, और क्रिकेट के टाइम अभी आपको पता है आईपीएल आ रहा है, आईपीएल के टाइम सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले एप्लीकेशंस हैं ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस time, Dream11, MPL, fan fight, my eleven circle या फिर माई सर्कल इलेवन, जो भी इस टाइम ज़्यादा प्रमोट हो रहा है। और आप सभी को मैं बता दूं, जितना ज़्यादा ये प्रमोशन में खर्चा करते हैं आईपीएल के टाइम, मतलब पूरा खर्चा करते हैं, क्योंकि आईपीएल जो भी आ रहा है ना अप्रैल में स्टार्ट होने वाला है, उस टाइम क्रिकेट वाले एप्लीकेशंस बहुत ट्रेंड में रहते हैं, ज़्यादातर लोग इस पर बेट लगाते हैं, मतलब अर्निंग करने का सबसे बेस्ट वे है ये। और क्रिकेट का नशा कितना रहता है लोगों पे ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है आपको, तो उसका फ़ायदा आप उठा सकते हो। यानी अगर वो बेट वगैरह लगाते हैं, खेलते हैं, इन सब चीज़ों में पैसा लगा, जीतते भी, ऐसी बात नहीं है कि Dream11 में आप अगर गेम खेलते तो नहीं जीतते हो ऐसा, लेकिन जिसका ये application है वो आपसे ज़्यादा पैसा कमाता है। तो ओनर बनना, मैं मैं ऐसा चाहता हूँ और मैं ये भी सोचता हूँ कि आप लोग ओनर बनना ज़्यादा पसंद करो, ना कि उसमें प्लेयर बन के खेलो आप, ठीक है। तो एक ये बेस्ट है, जो ये चार पॉइंट मैंने बताया, ये ज़्यादा रन होते हैं ग्लोबली एंड India में, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो fantasy एप्लीकेशंस रहते हैं ये काम कैसे करते हैं, इसमें क्या होता है, मतलब क्यों इतना क्रेज बढ़ चुका है और Dream11 जैसे application क्यों मार्केट में ज़्यादा रन कर रहे हैं। कुछ नहीं करना होता है दोस्तों, बहुत सिंपल पॉइंट्स रहते हैं इसमें जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आपको वहाँ पे पहले स्पोर्ट्स को सेलेक्ट करना है, अगर आप फुटबॉल, क्योंकि इसमें सिर्फ आईपीएल के मैचेस वगैरह तो होते नहीं है Dream11 जैसे application में, फुटबॉल, क्रिकेट, आजकल तो रम्मी, तीन पत्ती सब एक ही गेम में इंटीग्रेट कर रहे हैं सभी। तो अगर आप क्रिकेट, क्योंकि अभी आईपीएल का सीजन आ रहा है, तो अगर आप क्रिकेट खेलते हो तो इस application को क्या करना रहता है कि आपको डाउनलोड करना है, अपना टीम बनाना है, डिसाइड करना है कि उसमें कैप्टन किसको आपको रखना है, अपनी टीम को मैनेज करना है दिमाग से, ठीक है, कि क्या कैसे रखना है, और उसके बाद में रिवॉर्ड देना है। मतलब आपका अगर आपने टीम सही बनाया, आपने कैप्टन सही रखा है, तो आप पक्का जीतोगे, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, अब एक लीगल इलीगल वाली जब बात आती है तो मैं आपको बता दूं कि Dream11 लीगल है India में। कहीं कहीं ऐसे स्टेट हैं जहां पे इलीगल है, लेकिन Dream11 को लीगल इसलिए माना गया है, हालांकि इलीगल ही है, गैम्बलिंग Application है, आप वहां पे बेट लगा रहे हो, सट्टेबाजी वाला काम कर रहे हो आप वहां पे, एक तरह से गैम्बलिंग है, लेकिन एक छोटे से लॉ की वजह से, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, जिसकी वजह से ये लीगल हो गया India में, कि यहाँ पे आपको अपने दिमाग का यूज करना पड़ता है, और जिस गेम में आपको अपने दिमाग का यूज करना पड़ रहा हो वो गेम इलीगल नहीं है India में, यानी कि आप अपने दिमाग का यूज कर रहे हो उस गेम में, तो वो इलीगल नहीं माना गया, सिर्फ एक छोटे से इस लॉ की वजह से वो India में लीगल है Dream11, और इसका ही फायदा MPL, माई इलेवन सर्कल सभी उठा रहे हैं और अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं। तो आपको पता चल गया होगा इस पॉइंट से कि Dream11 application कैसे वर्क करता है। मतलब अगर आप बनवाते हो, अगर आपके प्लेयर्स हैं, तो इतना कुछ हार्ड कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल रहता है ये। इसके ऊपर ना जाने कितने वीडियोस आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएंगे। अर्निंग करने का बेस्ट वे ये। आप भी Dream11 डाउनलोड करके चाहो तो ट्राई कर सकते हो। मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ किसी Application को, बस एक सजेशन दे रहा हूँ। तीसरा पॉइंट, मोनेटाइजेशन मॉडल क्या होता है? Dream11 का मोनेटाइजेशन मॉडल क्या है, आखिर वो किन तरीकों से पैसा कमाता है, या फिर अगर आप एक ऐसा Application बनवाते हो तो आप किन तरीकों से पैसा कमा पाओगे ऐसे Application में। फर्स्ट तो रियल कैश गेम है तो आप ऑब्वियसली अच्छा खासा अर्निंग करोगे। सेकंड, अपने Application के अंदर आप एडवर्टीजमेंट सिस्टम भी डाल सकते हो। दोस्तों ये Application आपको ऐसा नहीं सोचना है कि ये प्ले स्टोर पे नहीं है तो आप इसमें गूगल एडसेंस के ऐड नहीं डाल पाओगे या गूगल एडमॉब के ऐड नहीं डाल पाओगे, तो ठीक है ना, गूगल के मत डालिए। ऐप, ऐप लिनवो है या फिर स्टार्टअप ऐप है, ऐप नेक्स्ट है, ऐसे बहुत सारे एडवर्टीजमेंट प्लेटफॉर्म है जहां मतलब उनके ऐड आप अपने Application में इंटीग्रेट कर सकते हो। नेटिव, बैनर, सब इंटरस्टिशियल सब आप अपने Application में डाल पाओगे, अच्छी अर्निंग होती है। अगर नहीं भी आपको ऐसा मतलब समझ में आ रहा है कि यार एडवर्टीजमेंट एडवर्टीजमेंट से आपको पैसा नहीं कमाना है, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि एडवर्टीजमेंट डालने से आपके Application का इंप्रेशन गलत पड़ता है यूजर के सामने, तो ये फर्स्ट वाला पॉइंट आप स्किप कर सकते हो। लेकिन अर्निंग इससे भी होती है और बहुत सारे ऐसे Application जो हैं जिनमें डाला जाता है एडवर्टीजमेंट। फर्स्ट मोनेटाइजेशन मॉडल यही होता है। सेकंड, ब्रांड प्रमोशन। आप चाहो अपने Application के अंदर किसी ब्रांड का प्रमोशन कर सकते हो उनके, मतलब एग्जांपल के तौर पे आप अपने Application के अंदर कोई एफिलिएट लिंक डाल सकते हो किसी ब्रांड का, मतलब उससे रिलेटेड बहुत सारे ब्रांड, आप जैसे Dream11, लोगों को क्रिकेट खेलने का शौक है तो वहां पे किसी क्रिकेट जो बैट बैट बनाते हैं ना, बैट, उस कंपनी का ब्रांड का आप वहां प्रमोशन कर दो, वहां से अच्छे खासे सेल्स मिलेंगे और आपको उसका टेन टू ट्वेंटी परसेंट मिलेगा, प्लस आप वहां पे ऐड डाले हो उसका अलग से पैसा मिलेगा। तो सेकंड चीज आप ये कर सकते हो, ये एक मोनेटाइजेशन मॉडल है। Dream11 में इन सब चीजों को भी प्रमोट किया जाता है, बॉल, बैट, क्रिकेट से रिलेटेड जो चीजें रहती हैं जब उस टाइम चल रहा, जब वो सीजन चल रहा होता है, मतलब आईपीएल के टाइम तो ज्यादा इन सब चीजों का प्रमोशन किया जाता है। तीसरा फीस, फीस मतलब वही एक्चुअली आपका जो उनसे पॉइंट लेते हो ना, मतलब जो भी अमाउंट ऐड करवाते हो आप अपने प्लेयर से प्ले करवाने के लिए, वो भी एक आपका रेवेन्यू मॉडल है। एग्जाम्पल के तौर पे आप अपने यूजर से अमाउंट ऐड करवा रहे हो, समझ रहे हो। एक, एक और छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। आप जब बैंक में, बैंक में पैसे इन्वेस्ट करते हो ना, तो उसका आपको इंटरेस्ट परसेंट में कुछ भी इंटरेस्ट आपको मिलता होगा, छः परसेंट दस परसेंट। आप ये सोचो, आप बैंक में पैसा डाल रहे हो, आपको हर साल का वो छः परसेंट सात परसेंट दे रहा है। बैंक पागल तो नहीं है ना कि आपको कुछ अमाउंट ज़्यादा दे रहा है, मतलब जितना आपने पे किया उससे ज़्यादा दे रहा है, वो कितना भी परसेंट रहने दीजिए। कुछ कुछ ऐसी भी बैंक्स हैं जो ज़्यादा देते हैं, टेन फिफ्टीन तक भी दे देते हैं, कुछ कुछ ऑफर्स वगैरह मिला के। लेकिन आपने जितना अमाउंट दिया उससे आपको वो ज़्यादा क्यों पे कर रहे हैं? कभी आपने ये सोचा है? कभी नहीं सोचा होगा आपने, क्योंकि वो जो अमाउंट है ना दोस्तों, एक साल के लिए उनके पास है। अब उस अमाउंट को वो कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, उस पैसे से वो कैसे पैसा बना रहे हैं, ये आपको भी नहीं पता होगा। तो कभी भी ध्यान रखो दोस्तों, बैंक कभी भी अगर आपसे इन्वेस्टमेंट करवा रहा है ना, आपसे तो वो आपको तो छः परसेंट दे रहा है, लेकिन जो उनके पास लोन लेने आते हैं उनको वो सीधा बारह परसेंट चौदह परसेंट पे देता है। तो आपके ही पैसे से बैंक वालों ने अपना मतलब अच्छा खासा अमाउंट बना लिया। दोस्तों पैसों से पैसा कमाता है बैंक। तो वैसे यहाँ पे होता है, अगर आपके पास, आप अपने एप्लीकेशन में लोगों से मनी ऐड करवा रहे हो तो वो मनी आपके पास है, आप उसे कहीं भी यूज कर सकते हो, आपका है वो। उसके बाद में आप एक रिकरिंग मॉडल उसमें रख लीजिए, जो आपका यूजर खेल रहा है उसको at a time win amount ना देके थोड़ा देर रुक के दीजिए, या फिर अगर एट ए टाइम भी दे रहे हैं तो भी तो कितना ज़्यादा इन्वेस्ट हो रहा है ना आपके इसमें। तो इन्वेस्टमेंट एक बहुत अच्छा, मतलब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती है, बहुत ज़्यादा अमाउंट आपके एप्लीकेशन में वैसे ही आ जाता है। तो तीसरा मुझे इसलिए बहुत अच्छा लगता है। सब्सक्रिप्शन प्लान आप इसमें डाल सकते हो। सब्सक्रिप्शन प्लान से मेरा ये मतलब है कि इस एप्लीकेशन के अंदर आप अगर कुछ डेली यूजर्स को प्रोवाइड कर रहे हो, प्रीमियम चीजें प्रोवाइड कर रहे हो, न्यूज हो सकता है, वीडियो हो सकता है, वो कुछ भी कंटेंट हो सकता है, ठीक है, या फिर आप उनको लाइव क्रिकेट मैच दिखा रहे हो तो उसके मतलब अपने ही एप्लीकेशन में, तो सब्सक्रिप्शन प्लान डाल दीजिए नाइनटी नाइन रुपीज पर मंथ, और यूजर्स उसमें फुल आपके कंटेंट को एंजॉय करेंगे। ये सारी चीजें भी आप डाल सकते हो। ये मोनेटाइजेशन मॉडल है Dream11 या फिर स्पोर्ट्स एप्लीकेशन का। अब आते हैं दोस्तों फोर्थ पॉइंट पे, how much does it cost to develop a gaming app like Dream11. अगर एक गे, Gaming App बनाया जाए Dream11 जैसा एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म के लिए या फिर आईओएस के लिए, तो कितना लगभग खर्चा आएगा? दोस्तों आप किसी भी डेवलपर के पास जाओ और ऐसा एप्लीकेशन बोलो बनाने के लिए, तो अराउंड फाइव लाख, सिक्स लाख, सेवन लाख, एट लाख तक भी जा सकता है, ठीक है। इतना अमाउंट लगेगा ही लगेगा, क्योंकि एप्लीकेशन स्पोर्ट्स एप्लीकेशन है, यहाँ पे एक साथ बल्क में यूजर रहते हैं तो एप्लीकेशन क्रैश नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इतना अमाउंट लग जाता है। लेकिन अगर आप हमसे बनवाते हो meratemplate से, एम टी सॉफ्टवेयर सोल्यूशन से, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर भी दिया हुआ है, आपको यही एप्लीकेशन अराउंड 1.5 लाख में with website, with landing page, with सभी जो मैंने फंक्शंस बताए हैं, प्लस इसके फंक्शंस को भी अगर आपको जानना है तो आप meratemplate डॉट कॉम पे जाइए, आपको ये पूरा डिटेल्ड में आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इससे रिलेटेड मतलब 1.5 लाख में हम आपको बना के दे सकते हैं। और अगर आपको और भी कुछ इससे रिलेटेड नेगोशिएशन वगैरह जो भी करना हो, कम करवाना हो, तो उसके लिए आप मुझे कॉल कर सकते हो। तो कॉस्ट तो दोस्तों आपको बता दूं इसमें ज़्यादा लगता है, फाइव लाख सेवन लाख तक जाता है। इसमें एपीआई का खर्चा भी आपको हर मंथ पे करना पड़ता है। अब एपीआई क्या होती है, एपीआई का खर्चा क्यों देना पड़ता है मंथली, क्योंकि स्पोर्ट्स एप्लीकेशन है, अब कितना स्कोर हो रहा है या आप मैनुअली तो अपडेट नहीं कर पाओगे ना, उसके लिए एपीआई खरीदना पड़ता है। अब ये डिटेल्ड में समझने के लिए आप चाहो तो मुझे कॉल कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, और इससे रिलेटेड कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हो। आई होप दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।